दोस्तों कई बार DI में कैलकुलेशन एक बड़ा चैलेंज होता है, ऐसे ही Calculative DI को हम कैसे डील करें देखते हैं इस एग्जांपल के थ्रू। यहाँ पर मुझे पांच कंपनीज दी गई हैं P Q R S T, उन्होंने कितने कितने प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर किए ये मुझे दिया गया है, और उन मैन्युफैक्चर किए गए प्रोडक्ट्स में से कितने परसेंट प्रोडक्ट डिफेक्टिव है ये भी मुझे यहाँ पर दिया गया है। और मुझे निकालना है total number of defective products produced by all the companies taken together. सारी कंपनीज ने कुल मिलाकर कितने प्रोडक्ट्स जो प्रोड्यूस किए हैं वो डिफेक्टिव हैं, राइट। अब इसके लिए अगर आप नॉर्मल तरीके से जाते हो तो आपको कितनी सारी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। सबसे पहले इसका तेईस परसेंट निकालोगे, इसका चौबीस परसेंट, इसका छब्बीस, इसका पच्चीस परसेंट, इसका सत्ताईस परसेंट, और फिर इन सारी वैल्यूज को आप ऐड करोगे, है ना। It is going to take time. तो देखो इसको हम कैसे कट शॉर्ट कर सकते हैं। अगर हम इन सारी वैल्यूज में से कोई ना कोई एक वैल्यू को रेफरेंस वैल्यू मान लें, किसी वैल्यू को दी गई या नहीं दी गई, किसी भी वैल्यू को हम रेफरेंस वैल्यू मान सकते हैं। कोई ऐसी रेफरेंस वैल्यू ले लो जो कि मतलब जिससे कि आ, कुछ वैल्यूज जिससे बड़ी हो, कुछ वैल्यू छोटी हो। जैसे कि हम पच्चीस परसेंट को रेफरेंस ले सकते हैं because कुछ वैल्यू पच्चीस से छोटी है, कुछ वैल्यू पच्चीस से बड़ी है, है ना। तो मैं क्या करता हूं कि इन सभी को पच्चीस परसेंट मान लेता हूं। इसको भी अगर सोचो कि ये भी पच्चीस होता, ये भी पच्चीस होता, ये भी पच्चीस होता, ये भी पच्चीस होता, ये भी पच्चीस होता है नहीं, अगर होता तो क्या होता कि इसका भी पच्चीस परसेंट निकालते, इसका भी, इसका भी, इसका भी, इसका भी, इसका भी, मतलब इन सभी के सम का पच्चीस परसेंट निकालते। तो अगर इन सबको मैं पच्चीस परसेंट मानता हूं तो मैं इन सबको एक साथ में ऐड कर सकता हूं। अगर परसेंटेज वैल्यू सेम हो जाए पच्चीस के बराबर तो इन सबको ऐड करके एक बार में पच्चीस परसेंट निकाल सकते हैं। एक एक करके पच्चीस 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 परसेंट निकालोगे सभी का, उससे बेटर है कि टोटल का पच्चीस परसेंट निकाल लो। तो टोटल कितना है, अब देखो जल्दी कैसे ऐड करेंगे, पचास इसको दिया तो कितना हो गया अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ। भाई इसमें से पचास इसको दे दिया ना तो तीनों अट्ठाईस सौ हो गए, तो अट्ठाईस सौ इंटू तीन चौरासी सौ, चौरासी सौ प्लस सोलह सौ हो गया दस हजार, दस हजार प्लस दो हजार चार सौ यानी बारह चार सौ। इन सब का सम क्या है बारह चार सौ। और अगर मैं निकाल रहा हूं इन सभी का पच्चीस परसेंट तो टोटल का पच्चीस परसेंट क्या होगा, टोटल का वन फोर्थ। भाई पच्चीस परसेंट का मतलब होता है वन फोर्थ, कितना हो गया इकतीस सौ। भाई ये मेरा आंसर होता अगर ये सारी वैल्यूज पच्चीस परसेंट होती तो, लेकिन ये सारी पच्चीस नहीं है ना, तो जितनी कम या ज्यादा है उनको एडजस्ट कर दो। पच्चीस से कितना परसेंट कम है, दो परसेंट कम है, तो इसका दो परसेंट कितना हो गया माइनस फोर्टी एट, ठीक है। इसका एक परसेंट कम करना है तो इसका एक percent minus twenty eight point five, ठीक है। इसका एक परसेंट एक्स्ट्रा है तो यानी प्लस ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव। इसका ये तो ऑलरेडी पच्चीस परसेंट है, इसमें हमें कुछ भी नहीं करना। ये वाली वैल्यू दो परसेंट एक्स्ट्रा है पच्चीस से, तो इसका दो परसेंट जोड़ दो यानी बत्तीस, सोलह का डबल बत्तीस। इन दोनों का सम कितना हो गया minus one, right. Minus one इसमें से किया तो plus thirty one, plus thirty one minus forty eight मिलकर कितना हो गया माइनस सेवनटीन। तो हमें क्या करना है, बस माइनस सेवनटीन यहां से एडजस्ट करना है। जैसे ही मैं माइनस सेवनटीन एडजस्ट करूंगा थ्री जीरो एट थ्री मेरे पास एक्चुअल आंसर जो मुझे चाहिए था मिल जाएगा, ठीक है, थ्री जीरो एट थ्री।
राइट। तो 3083 is right answer which is not there in the options, so answer is none of these. ठीक, इसी तरीके से जैसा तरीका मैंने आपको बताया उसी तरीके से आप इस वाले सवाल को भी सॉल्व करेंगे और इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, यहां पर आप एक बात याद रखिए, यहां पर टोटल नहीं पूछा है, यहां पर पूछा है आपसे एवरेज। तो टोटल से एवरेज निकालना कौन सी बड़ी बात है, पांच कंपनीज हैं, टोटल को पांच से डिवाइड कर देना। ठीक है, और बाकी आपको ये टेक्निक कैसी लगी, समझ में आई या नहीं आई, ये भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.